NewsinMirror की तरफ से हमारे वीर सैनिकों को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। कल जो हादसा पुंछ में हुआ उसके बाद सुरक्षा एजेंसियों पर भी सवाल उठ रहे हैं कि कैसे सुरक्षा एजेंसियां ये नहीं भाप पाई कि कुछ अनहोनी जो है वो होने वाली है। वैसे भी हमारी सुरक्षा एजेंसियों पर इस समय काफ़ी ज़्यादा निशाने जो है वो साधे जा रहे हैं, क्योंकि आपको बता दें कि राजौरी और ढांगरी, राजौरी के ढांगरी में जो हुआ था अभी तक भी उन हमलावरों का पता जो है वो नहीं चल पाया है। अभी तक भी राजौरी के लोग इंतज़ार कर रहे हैं और संजय और दीपक की मां आज भी इंतजार कर रही हैं कि उनके बेटे की जो मौत हुई थी उनका इंसाफ जो है उनको मिलेगा। लगातार उनकी तरफ से सवाल उठाए जा रहे हैं और प्रशासन पर भी ये सवाल उठ रहे हैं और ऐसे हमारी सुरक्षा एजेंसियों पर भी सवाल उठ रहे हैं। उसके बाद आप समझ सकते हैं कि कश्मीर में वो व्यक्ति जो गुजरात से आया था और वो जेड सिक्योरिटी और हर एक वो वीआईपी मज़े जो लेकर गया यहाँ से, ऐसे में सुरक्षा एजेंसियों को नहीं पता चला। ये भी सवाल जो है बड़े उठते हैं, लेकिन इन सबके बीच में एक बड़े सवाल उठ रहे हैं जो कल हमला हुआ है उस पर, क्योंकि कैसे नहीं हमारी सुरक्षा एजेंसियां ये भाप पाई कि कुछ ना कुछ जो है राजौरी में होने वाला है। आपको बता दूं कि काफ़ी दुखद ये है कि हमारे जो पांच सिपाही, जो हमारे पांच जवान हैं जो कि शहीद हो गए हैं, आज उनके परिवार पर कितना दुख का समय है। आपको बता दूं कि चार पहले लोग, पहले हमारे चार जवान शहीद हुए थे, एक अस्पताल लेके जाया गया था, लेकिन कुछ देर के बाद वो भी जख्मों के ताव ना सहते हुए वो भी शहीद हो गए। पांच परिवार जिनमें चार पंजाब के युवक जो हमारे जवान हैं और एक जवान उड़ीसा का बताया जा रहा है। हमारे चैनल की तरफ से भावपूर्ण श्रद्धांजलि उन सबको और उनके परिवार को इन सभी दुखों से निकलने की ताकत भगवान दे, ऐसे ही हम प्रार्थना करते हैं। देखिए कल जो वाकया हुआ है ये बहुत ही शर्म शर्मनाक वाकया है और सवाल हमारे सुरक्षा एजेंसियों पर यहाँ पर बड़े उठ रहे हैं, क्योंकि आपको बता दूं कि लोगों का ये कहना है, स्थानीय लोगों का ये कहना है, हमारी सुरक्षा एजेंसीज हैं वो क्या कर रही हैं, कैसे नहीं वो भाप पाई कि इतना बड़ा हादसा वहां पे होने वाला है। और आपको ये भी बता दें कि इस समय राष्ट्र शोक जो है इन सब पर जताया जा रहा है। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि ये पहला ऐसा मामला नहीं है जो जम्मू कश्मीर से सामने आया है, इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे मामले सामने आए हैं जहां पर चंद लोगों के, गद्दारों के आड़ में आकर जो है और चंद लोग जो है हमारे देश में जो हमारे वीर जवान हैं उनको निशाना बना रहे हैं। आपको बता दूं कि ये हादसा जो राजौरी पुंछ क्षेत्र में हुआ है, आपको ये भी बताते चलें कि दो सालों के भीतर ये है तीसरा बड़ा आतंकी हमला जो है ये माना जा रहा है। और ऐसे में राष्ट्र शोक तो है, लेकिन हमारी जो सुरक्षा एजेंसीज हैं वो यहाँ पे विफल होती हुई दिखाई दे रही हैं। किसी भी घटना का होना उनको उनको पता ही नहीं है कि ये कोई घटना होने वाली है। बड़े सवाल उन पर उठ रहे हैं कि कैसे वो नहीं भाप पाई है, जबकि हमारी सुरक्षा एजेंसीज की बात करते हैं तो वो अलर्ट होती है और पुंछ में क्या चल रहा है ये कैसे वो नहीं बता पाई। आपको बताते चले, इसमें स्थिति पहले ये बताई जा रही थी कि बिजली चमक चमक रही थी और बिजली चमकते जो है वो उस बस पर पड़ गई और उसमें हमारे सुरक्षा एजेंसीज की बात की जाए तो और लोगों द्वारा भी ये कहा जा रहा था, पहले तो ये पता ही नहीं चल पाया कि आतंकी हमला है। पहले यही कहा जा रहा था कि आसमानी जो बिजली है वो उस आर्मी के ट्रक पर गिर गई, जिसके कारण हमारे जवान जो है वो शहीद हो गए। उसके बाद सुरक्षा एजेंसी की बात की जाए फिर या डिफेंस पीआरओ की तरफ से बड़ा बयान आया जिसमें ये कहा गया कि एक बड़ा आतंकी हमला है। खराब मौसम का फ़ायदा लेते हुए और लो विजिबिलिटी का फ़ायदा लेते हुए जो आतंकी थे उन्होंने ग्रेनेड जो था उस बस पर दागा था, जिसके बाद एकाएक उसमें इतनी भीषण आग लग गई कि उसमें जो हमारे बैठे जवान थे वो उसी में जल गए। काफ़ी दुखद हादसा है ये, पूरे देश में इस समय काफ़ी रोष है, लोगों में काफ़ी रोष है कि क्या चल रहा है जम्मू कश्मीर में, क्यों हमारी सुरक्षा एजेंसी जो है वो अलर्ट नहीं है, क्यों जम्मू कश्मीर के लोगों को, सिपाहियों को बार बार निशाना बनाया जा रहा है। आम जनता भी इसमें मर रही है और हमारे देश के जवान जो कि लगातार सुरक्षा करते हैं हमारी, वो भी इसमें जो है उनको भी अब निशाना बनाने से चूक नहीं रही है। हमारी सुरक्षा एजेंसीज है वो क्या कर रही हैं, ये काफ़ी सवाल उठ रहे हैं। तो ऐसे में एनआईए का दौरा जो है वो अब उस स्पॉट पर किया गया है जहां पर ये कल पूरा हादसा हुआ था। आपको बताते चले कि स्थानीय लोगों का कहना है कि हमारे जवान जो हैं वो लगातार जो हमारी सुरक्षा कर रहे हैं, तो ऐसे में उनको खो देना ये बर्दाश्त के बाहर है, क्योंकि आज उनको निशाना बनाया जा रहा है तो आम जनता उनके सामने कुछ भी नहीं है। आपको ये भी बता दूं कि माननीय प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो उन्होंने भी इस स्थिति का पूरा जायजा लेते हुए कहा है कि आने वाले भविष्य में ऐसी कोई भी घटनाएं नहीं होंगी। ऐसा करने का प्रयास जो है, यानी इन घटनाओं को रोकने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है और उस क्षेत्र में बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन जो है वो करने का अनुरोध जो है वो भी किया गया है। वहीं पर आपको बता दूं कि एनआईए की बात करते हैं तो NIA की टीम भी जो है पुंछ, J&K के पुंछ के जो टेरर स्पॉट है वहां पर जो अटैक साइट है वहां पर पहुंची है, जहां पर हमारे पांच भारतीय जवान शहीद हो गए थे। भावपूर्ण श्रद्धांजलि, बहुत दुखद है ये कि हमारे चार जवान जो पंजाब के थे और एक उड़ीसा का रहने वाला था, वो इस हादसे में उनकी जान चली गई। हवलदार मनदीप सिंह जो कि विलेज चंकोई कचन पंजाब का बताया जा रहा है, सिपाही हरकृष्ण सिंह विलेज तलवंडी भरत का बताए जा रहे हैं, लांस नायक कुलवंत सिंह विलेज चारिक पंजाब के बताए जा रहे हैं, सिपाही सेवक सिंह विलेज भग्गा पंजाब के हैं, लांस नायक देवाशीष विलेज अलगुम समिल स्टेट ओडिशा के बताए जा रहे हैं। ये काफ़ी दुखद है कि हमारे जवान लगातार निशाना होते जा रहे हैं। अभी तक पुलवामा का वो हादसा नहीं भूल पाए हैं लोग, जहां पर हमारे 40 जवान शहीद हो गए थे, जो कि एक बड़ा आतंकी हमला था। उसके बाद फिर से एक बार आतंकी हमला।
लगातार हमारे लोगों को, हमारे जवानों को निशाना बनाते हुए आतंकवादी नजर आ रहे हैं। कहा तो ये कहा जा रहा था कि लो विजिबिलिटी के कारण उन्होंने फायदा हुआ उठाया है, लेकिन कैसे हमारी सुरक्षा एजेंसीज नहीं भाप पाई कि पुंछ में क्या चल रहा है। हालांकि अलर्ट पर अलर्ट जो है उनको मिलते रहते हैं। ऐसे में आपका क्या कहना है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पर बताया जा रहा है उप महानिदेशक और पुलिस के अध्यक्ष रैंक के अधिकारी सहित एनआईए की टीम जो है वो फॉरेंसिक विशेषज्ञों के साथ, यानी पूरी एक टीम के साथ उस घटनास्थल पर, उस मौके वारदात पर पहुंचने के बाद आपको बता दूं कि उस पूरी स्थल का दौरा कर रही है, चीज़ों को कलेक्ट करके पूरी तरीके से उन पर तहकीकात करने का प्रयास वो है उनकी तरफ से आज ही शुरू हो जाएगा। वहीं पर आपको बता दूं कि जो देश को झंझोड़ कर रखने वाली घटना थी वो ये थी कि यहाँ से जो प्रारंभिक विवरण एकत्रित करेंगी उसके बाद ही जो है पूरी डिटेल वो बताएंगी। जम्मू कश्मीर पुलिस के एक बम निरोधक दस्ता और अभियान विशेष अभियान समूह एसओजी पुंछ में भी गिम्बर इलाके में ये पूरी घटना जहां पर हुई है उस स्थान पर पहुंचे हैं, जहां पर आतंकवादियों ने हमारे पांच सेना के जवानों को कल निशाना बनाया था। पुंछ की सेना की बात करें तो उस वाहन पर हमला किया गया जो वाहन वहां से निकल रहा था और ये आतंकवादी घटना थी। इसका बाद में पूरा जायजा लगा कि उनकी तरफ से एक ग्रेनेड जो था वो उस गाड़ी पर दागा गया था। जम्मू कश्मीर के बाटाडोरिया इलाके में जंगल की बात की जाए तो जंगल के बीचों बीच जब वो निकल वो गाड़ी जा रही थी तो बताया जा रहा है कि सुबह व्यापक तलाशी अभियान शुरू किया गया है। जहाँ की आज की बात की जा रही है तो वहां पर आज वही इलाका बाटाडोरिया इलाका जो कि जंगल जंगल की तरफ रास्ता जो है वो जंगलात जो है वहां से दिखता है कि वो पूरा एरिया जंगल जैसा है, वहीं के बीच में कल बीचों बीच गाड़ी जब जा रही थी तो हमारे पांच जवानों को जो अटैक था उन आतंकवादियों द्वारा किया गया था। ये काफ़ी दुखद है कि हमेशा टारगेट जवानों को किया जाता है, क्योंकि आप जब जवानों को टारगेट करेंगे तो देश का कोई भी ऐसा व्यक्ति जो है ये बर्दाश्त नहीं करेगा। और ऐसा ही कल हो रहा है कि लोग बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। जगह जगह पर प्रोटेस्ट जो है वो सरकार के खिलाफ हो रहे हैं कि पुलवामा का हमला भी नहीं भूला था लोगों के, वो जवानों की शहीदी अभी नहीं भूली थी। तो ऐसे में एक और अटैक हो गया जिसमें फिर से एक बार पांच जवान शहीद हो गए। वो जवान जो देश की सुरक्षा करते हैं, वो जवान जो कोशिश करते हैं कि हर समय जो है वो लोगों के लिए खड़े रहें। और ऐसा होता भी है, अगर आपने हम कभी भी शहर बाजार जाते हैं तो हमारे जवान दिखेंगे आपको हर चौकसी पर, हर किनारे पर, हर मोर्चे को संभाले हुए हमें वो दिखते हैं। तो ऐसे में पुलिस को चाहिए और सुरक्षा एजेंसीज को चाहिए कि जल्द से जल्द इनके हमलावरों को तलाश किया जाए और इनको मार कर गिराया जाए, ताकि भविष्य में इनको एक ऐसा सबक मिलना चाहिए। आपको ये भी बता दूं कि ये सभी की बात की जाए तो राष्ट्रीय राइफल इकाई से ये जुड़े हुए थे सारे जवान, और आज इनके परिवारों के पास बताया जा रहा है कि इनके पार्थिव शरीर जो है वो पहुंचाए जा रहे हैं। काफ़ी दुखद है कि चार शहीदों के जो शव हैं वो पंजाब की तरफ लेके जाए जा रहे हैं और एक उड़ीसा की तरफ। ये परिवार के लिए बहुत दुख का समय है। परिवार को यही यही हम प्रार्थना करते हैं कि परिवार को हिम्मत दे भगवान और कहीं ना कहीं हमारे वीर जवान अमर रहें, यही हम प्रार्थना करते हैं। ओम शांति।